हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel. आज की वीडियो में हम करेंगे एक न्यू एक्सटेंशन के बारे में बात, जिसका नाम है Texture Positioning. किस तरीके से आप अपने टेक्सचर को पोजीशन में कर सकते हो, कैसे रोटेट कर सकते हो, बहुत ही ईजी तरीके से, तो उस टॉपिक पे बात करेंगे। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर करना बिल्कुल मत भूलें। हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो करो और मेरी ऐप भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। सभी डिटेल्स आपको आपकी स्क्रीन पे दिख रही हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले जाना है आपको एक्सटेंशन वेयर हाउस पे। यहाँ पे आपको टाइप करना है Texture Positioning और यहाँ पे आपको Texture Positioning के नाम से आपको एक एक्सटेंशन मिलेगी जिसे आप फ्री ऑफ कॉस्ट इंस्टॉल कर सकते हो। तो इसमें आपको इतने सारे ऑप्शन मिलेंगे। सबसे फर्स्ट ऑप्शन है अलाइन टेक्सचर का, जो आप यहाँ पे भी देख सकते हो। सेकंड ऑप्शन है अलाइन टेक्सचर टू एज का। थर्ड है रोटेट कर सकते हो क्लॉकवाइज, रोटेट कर सकते हो एंटी क्लॉकवाइज, और यहाँ पे ये रोटेट एंगल डाल सकते हो। और यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, रैंडमाइज टेक्सचर कर सकते हो। किस तरीके से, वो अभी हम करके देखेंगे। तो इसको सबसे पहले इंस्टॉल करना है। यहाँ पे ये आपका इस तरीके से आ जाएगा। तो सबसे पहले बात करते हैं अलाइन टेक्सचर की। अलाइन टेक्सचर क्या करता है, मान लो आपका ये टेक्सचर है। अभी मैं चाहता हूं कि जो अभी टेक्सचर है मेरे को यहाँ पे वर्टिकल नजर आ रहा है, वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल लाइन, बट जो मेरा ये व्यू है वो आपका किसी एंगल पे है। मैं चाहता हूं कि इन एजेस के अकॉर्डिंग अलाइन हो जाए। तो इसको सिलेक्ट करो और अलाइन टेक्सचर पे क्लिक करोगे तो वो अपने आप ही ऑटोमेटिकली अलाइन हो जाएगा इस तरीके से। क्लियर है? उसके बाद अगर आप नेक्स्ट सीन पे चलते हो तो ये देखो ये ऑलरेडी अलाइन है। अगर आप ऐसे हो तो इस तरीके से अलाइन हो जाएगा। अगर मैं चाहता हूं कि मैं इसे किसी एज के अकॉर्डिंग अलाइन करूं, मान लो मैं इसको ऐसे करना चाहता हूं, तो उसके लिए पहला तरीका तो ये था कि हम राइट क्लिक करेंगे, टेक्सचर पे जाएंगे, पोजीशन पे क्लिक करेंगे, हम इसको मैनुअली अपने तरीके से रोटेट कर सकते हैं इस तरीके से। हम राइट क्लिक करके रोटेट 90 डिग्री करेंगे, 90 डिग्री रोटेट हो जाएगा। राइट क्लिक करेंगे रोटेट, इसमें 90 है, 180 है, 270 डिग्री के एंगल है जो हम यूज़ कर सकते हैं, और वरना हम इसको यहाँ से भी रोटेट करके मैनुअली रोटेट कर सकते हैं। बट अब इतना ने मेरे को नहीं करना। फॉर एग्जाम्पल मेरे पास यहाँ पे इस तरीके की ड्राइंग है, मैं इसको वर्टिकली है, मैं इस एज के अकॉर्डिंग इसे अलाइन करना चाहता हूँ। तो आप इसको सिलेक्ट करो सरफेस को, शिफ्ट को प्रेस एंड होल्ड करके इसको भी सिलेक्ट करो एज को, और अब आप कर दो अलाइन टेक्सचर टू एज, तो वो उस एज के अकॉर्डिंग अलाइन हो जाएगा। क्लियर है? उसके बाद अगर आप अपने टेक्सचर को, मान लो मैंने एक लाइन यहाँ पे बीच में लगा दी कुछ इस तरीके से, अब दो सरफेस बन गए। इस टेक्सचर को मैं इस लाइन के अकॉर्डिंग करना चाहता हूँ अलाइन, तो आप सिलेक्ट करो, शिफ्ट प्रेस करके इस लाइन को सिलेक्ट करो। अब अलाइन करोगे, ये टेक्सचर आपका इस लाइन के अकॉर्डिंग अलाइन हो जाएगा। इस तरीके से आपका टेक्सचर हो जाएगा। अब मैं चाहता हूँ ये टेक्सचर इस लाइन के अकॉर्डिंग अलाइन हो जाए, तो सिलेक्ट करो, अलाइन करो, तो इस लाइन के अकॉर्डिंग अलाइन हो जाएगा। इवन आप कोई भी लाइन क्रिएट करोगे तो उस टेक्सचर को अलाइन कर सकते हो आप, बट आपको वो टेक्स्ट पूरा सरफेस और जिस एज के अकॉर्डिंग आपको अलाइन करना है वो सिलेक्ट करना होगा और फिर अलाइन पे क्लिक करोगे। फॉर एग्जांपल ये मैंने क्लिक किया अलाइन, तो वो इस तरीके से अलाइन हो जाएगी। कोई भी लाइन, कोई भी चीज़ आप इस तरीके से हो सकती है। मान लो ये किया, सिलेक्ट करो, इसको सिलेक्ट किया, अलाइन, तो वो इस लाइन के अकॉर्डिंग अलाइन हो जाएगी। ठीक है, आप ये भी कर सकते हो, चारों टेक्सचर सेलेक्ट किए, अब इसको इस लाइन के अकॉर्डिंग अलाइन चाहते हो तो इसको भी सिलेक्ट किया, अलाइन कर दो, तो अब सबको वो अलाइन कर देगा इस तरीके से। क्लियर है? आप किसी भी टेक्सचर को फ्लिप कर सकते हो 90 डिग्री पे। अब देखो 90 डिग्री ऐसे फ्लिप हो रहा है। अगर ये टेक्सचर मेरा अलाइन होता इसके अकॉर्डिंग, अब अगर आप यहाँ पे देखोगे, क्लिक करो, आप लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट इसको रोटेट कर सकते हो। इसी चीज को समझाने के लिए मेरे पास ये नेक्स्ट टेक्सचर है। जैसे ये सारे टेक्सचर ऐसे लगे हुए हैं, अब एक एक को अगर मैं सिलेक्ट करके लेफ्ट राइट करूँ तो उसमें काफी प्रॉब्लम हो जाएगी। राइट क्लिक करके रोटेट करूँ टेक्सचर पोजीशन पे जाके, तो इसमें भी मेरे को एक एक करके रोटेट करना पड़ेगा, तो भी काफी प्रॉब्लम मेरे को यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। मैं चाहता हूँ कि कंप्लीट टेक्सचर को वन क्लिक में ही रोटेट कर दूं, तो आप कंप्लीट टेक्सचर को ट्रिपल क्लिक करके सिलेक्ट करोगे और यहाँ से आप रोटेट कर सकते हो कि कितना मुझे रोटेट करना है इस तरीके से। लेफ्ट रोटेट या राइट रोटेट, क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज आप कर सकते हो, काउंटर क्लॉकवाइज इसे बोलते हैं। और उसके बाद है किसी एंगल पे रोटेट करना है। मान लो मेरे को इस टेक्सचर को 45 डिग्री के एंगल पे रोटेट करना है, तो ट्रिपल क्लिक करके सिलेक्ट किया, यहाँ पे आप एंगल डाल सकते हो कस्टम एंगल, और रोटेशन एंगल जो है यहाँ पे डाल दो 45। ओके करोगे तो आप टेक्सचर देखो आपका 45 डिग्री के एंगल पे रोटेट हो जाएगा। यही चीज यहाँ पे आपको और अच्छे से समझ में आएगी कि मान लो मैंने इस टेक्सचर को यहाँ से अलाइन कर दिया, मान लो इस लाइन के अकॉर्डिंग। अब मैं इसको सिलेक्ट करके रोटेट करना चाहता हूँ 45 डिग्री के एंगल पे, तो वो 45 डिग्री के एंगल पे रोटेट हो जाएगा। क्लियर? अब उसके बाद बात करते हैं लास्ट वाले की, जो हम रैंडमाइज टेक्सचर के लिए करते हैं। फॉर एग्जाम्पल मेरे पास ऐसे सरफेसेस हैं और इन पे मैंने ग्रास का मटेरियल लगा दिया। अब मैंने क्या किया, इस ग्रास के मटेरियल का साइज छोटा कर दिया, मान लो वन फीट का राउंड कर दिया या फिर और छोटा कर दिया सिक्स इंचेस। तो आप देख रहे हैं ये टाइलिंग बन गई यहाँ पे। ये लाइन आप देख रहे हो, बेसिकली हुआ क्या, एक छोटी छोटी टाइल रिपीटेड वे में आ रही है आपका, तब ये टेक्सचर बना रही है। मैं चाहता हूं कि जब भी, भी आप कोई ऐसे तरीके का टेक्सचर लाओ, मैं टाइलिंग नहीं चाहता, रैंडमाइज आपका टेक्सचर लगे।
तो कंप्लीट को सिलेक्ट करो और यहाँ पे इस पे क्लिक करोगे तो सारा टेक्सचर आपका रैंडमाइज चलेगा, हर एक सरफेस आपका रैंडमाइज इस तरीके से आएगा। तो आप किसी भी टेक्सचर को रैंडमाइज तरीके से लगाना चाहते हो तो आप कुछ इस तरीके से लगा सकते हो। इसी चीज को एक दूसरे एग्जाम्पल से समझते हैं। फॉर एग्जाम्पल ये है मेरे पास यहाँ पे, और इसको मान लो मैं रोटेट कर देता हूँ 45 डिग्री पे ताकि स्ट्रेट हो जाए। अब इसके ऊपर मान लो मैं यहाँ पे कोई भी एक वुड का टेक्सचर लगाता हूँ, मान लो मैंने ये लगाया। अब इसको अगर क्लिक करोगे, रैंडमाइज करोगे तो वो अपनी पोजीशन को चेंज करेगा। आप देख सकते हो कि आपको किस पोजीशन में ये चाहिए। बेसिकली रैंडमाइज कर रहा है इन टाइल्स को आगे पीछे करके ताकि आपको व्यू थोड़ा अच्छे से यहाँ पे देखने को मिल जाए। बट अगर इसके बीच में ही एक लाइन होती, अब अगर आप इस तरीके से टेक्सचर को करने की ट्राई करोगे तो वो कनेक्शन नहीं जुड़ पाएंगे यहाँ पे। इस चीज का अच्छे से ध्यान रखना, ठीक है। तो ये कहाँ पे यूज होगा ज्यादातर, जहां पे ग्रास वगैरह अगर आप यूज करोगे। अब अगर रैंडमाइज करोगे तो ये आपके रेशे आपस में जुड़ नहीं पाएंगे। तो इसको ज्यादातर यूज करना है इस तरीके से जहां पे आपका ग्रास वगैरह हो और ज्यादा चीजें इतनी विजिबल ना हो वो, वरना हमारे पास आपका वीरे वाला ऑप्शन तो है ही है कि वीरे के अंदर जो आपका टेक्सचर को कैसे एडजस्ट करते हैं वो आप उसकी हेल्प से कर सकते हैं। तो ये था Texture Positioning, कैसे आप कर सकते हो और किस तरीके से यूज़ कर सकते हो। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी है। अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक पे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।